आज की वीडियो के अंदर आप सब लोगों का बहुत बहुत welcome है। अभी कुछ दिनों पहले मैंने अपनी यूट्यूब की कम्युनिटी पोस्ट के अंदर एक पोल डाला था और आप लोगों से पूछा था कि आप लोगों को German लैंग्वेज सीखते वक्त सबसे ज़्यादा मुश्किल किस चीज़ में पेश आती है। और आप लोगों में से ज़्यादातर लोगों ने यही कहा कि SPOKEN GERMAN के अंदर, German बोलने के अंदर 57% ने। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अपने personal experiences शेयर करूँगा, टिप्स शेयर करूँगा कि मैंने जो German लैंग्वेज है उसके अंदर फ्लुएंसी जो है वो कैसे एक्वायर की। शुरू से स्टार्ट करते हैं। जब मैं Germany नहीं भी आया था तो मैंने, जब मुझे पता लग गया था कि मैंने Germany आना है, तो मैंने ऑलरेडी जो है वो बेसिक जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं, जो बेसिक सेंटेंस स्ट्रक्चर होता है, जो अपने आप को थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन होता है या किसी चीज़ की प्राइस पूछना या कोई रास्ता पूछना, ये सारी बेसिक फ्रेजेस ऑलरेडी मैंने जो है वो प्रिपेयर कर ली थी। सब मटीरियल इंटरनेट पे उस वक्त भी अवेलेबल था, इतना नहीं था जैसे आज होता है। जो असली गेम शुरू हुई थी, क्योंकि स्पोकन का तो कोई सीन नहीं था पाकिस्तान के अंदर, और मैं वैसे भी आ रहा था इंग्लिश टॉट मास्टर्स प्रोग्राम के अंदर। तो जब जो मेरा सही स्पोकन की जर्नी स्टार्ट हुई, जहाँ से मैंने उसको बूस्ट दिया, वो था जब मैं Germany पहुँचा। जब मैं यहाँ पहुँचा तो मैंने सबसे पहले जो काम शुरू किया आते साथ ही, अपने पहले दिन से ही, वो ये कि मैंने German रेडियो जो है वो एक्टिवली सुनना शुरू कर दिया। क्योंकि जब भी आप कोई लैंग्वेज बोलना चाहते हैं ना, कोई फॉरेन लैंग्वेज, कोई बहुत ही एलियन लैंग्वेज, तो सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो उस लैंग्वेज की साउंड्स, उसकी टोन्स, उसका फ़्लो अपने आप को सबकॉन्शियसली आपने वो एक तरह से अपने अंदर बिठाना होता है, ताकि आपको ये फील ना हो कि यार लोग आपस में German में बात कर रहे हैं, मुझे बड़ा अजीब सा लग रहा है, ये क्या कह रहे हैं, बस you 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 इस तरह की साउंड आपको ना आए, आपको पता लगे कि उतार चढ़ाव कैसे है ज़बान का और एक्सेंट वो कैसा जो है वो बना रहे हैं, ठीक है, लफ्ज़ों की प्रोनाउंसिएशन कैसी हो रही है, उनके चेहरे की मूवमेंट कैसी हो रही है। तो उसके लिए सुनना लैंग्वेज का सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो मैंने जब मैं अपनी डॉर्मेट्री में रह रहा था, स्टूडेंट डॉर्मेट्री में, तो वहाँ से मेरे कैंपस की जो वॉक थी वो होती थी पंद्रह मिनट की, तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट की। तो मैं जाता था, मेरे मोबाइल में रेडियो था, और उस वक्त मुझे याद है क्योंकि मैं ज़ाक्सन में था, ज़ाक्सनी में, तो मैं रेडियो ज़ाक्सन जो था वो उस वक्त लगता था और वो मैं सुनता हुआ जाता था जब भी जाता था, और वो हर घंटे बाद वही वही ख़बरें रिपीट करते रहते हैं। तो हार्डली मुझे उसमें से पाँच फ़ीसद जो है ना वो समझ आ रही होती थी, क्योंकि मेरी वोकेबलरी बहुत बेसिक थी उस वक्त। और मैं अपनी टी यू फ्राईबर्ग में जो German कोर्स ऑफ़र हो रहा था, जो मैंने आपको बताया भी है कई वीडियोस में, वो मैं साथ साथ ले रहा था, उसमें मैं ए वन में था। तो वहाँ से मैं प्रॉपर बेसिक सेंटेंस स्ट्रक्चर सीख रहा था, थोड़ी बहुत वोकेबलरी इंप्रूव कर रहा था जो भी वो उसमें सिखा रहे थे, और हैवीली दिन भर जो है ये कंटेंट German लैंग्वेज सुन रहा था रेडियो के थ्रू। वापस जब मैं शाम को आता था तो यूट्यूब के ऊपर मैं ढूंढता था, कुछ क्लिप्स पड़े होते थे German के अंदर, कोई कॉमेडी के क्लिप्स होते थे, उनको मैं सुनता था। उसके अलावा जो मैं एक काम करता था वो ये करता था कि जो मैंने सीरीज़ ऑलरेडी देख ली हुई थी, जैसे प्रिजन ब्रेक या ब्रेकिंग बैड, उस वक्त जो भी बड़ी चल रही थी, नहीं आई थिंक ब्रेकिंग बैड तो उस वक्त नहीं, ब्रेकिंग बैड थी उस वक्त, ये जो मैंने देख ली हुई थी बॉस्टन लीगल, मुझे याद है, ये एक सीरीज़ थी जिसका मैंने German वर्जन जो है वो ढूंढ लिया हुआ था, क्योंकि वो German में सिंक्रोनाइज हुई हुई थी। Germany में सब लोग जो है वो German सिंक्रोनाइजेशन के साथ ये अमेरिकन सीरीज़ देखते हैं, तो वो मुझे मिल गई थी कहीं से।
थोड़ा थोड़ा मटेरियल इस तरह का मिल गया था। तो मैं उनको देखता था, उन, उस कंटेंट को देखता भी था और सुनता भी था, क्योंकि स्पेशली उनका प्लॉट और उनके इवन डायलॉग्स जो हैं वो मुझे मोर और लेस पता थे। तो मुझे स्टोरी के ऊपर भी वर्क अराउंड नहीं करना होता था कि यार ये क्या कह रहे हैं, ये क्या हो क्या रहा है, उसने क्या बात उसको कह दी है। मोर और लेस मुझे पता था, वो सिर्फ मैं कॉन्शियसली जानबूझ के लैंग्वेज की साउंड एक्वायर करने के लिए सुन रहा होता था। तो ये काम मैंने हैवीली शुरू कर दिया। फिर उस वक्त उस वक्त German German यूट्यूब के ऊपर लाइव स्ट्रीम का बड़ा नया नया ट्रेंड शुरू हुआ था, तो पॉडकास्ट का उसमें एक दो वो होते थे, आ, पता नहीं शॉनी या सनी, उसका इस तरह कोई नाम होता था, कोई German यूट्यूबर था उस वक्त। तो वो रैंडम इश्यूज़ के ऊपर कॉमेडी किस्म की पॉडकास्ट करता था German के अंदर, एक साथ उसके और बैठा था कमेंटेटर। तो उनको मैं सुनता था, उनको पॉज कर करके जब भी वो कोई वर्ड बोलते थे तो उस वर्ड को लिखता था गूगल में, वो खुद ऑटो सजेस्ट कर देता था कि क्या वर्ड उन्होंने बोला, फिर उसकी इंग्लिश देखता था। क्योंकि इसमें साथ साथ काफ़ी और चीज़ें भी चल रही थी, जैसे मैंने उनको बताया कि रेडियो सुन रहा था, रेगुलर क्लासेस अटेंड कर रहा था German के अंदर, अम, अम, उसके ऊपर होमवर्क मिलता था वो कर रहा था। ये तीन चार काम बहुत ज़्यादा एक्टिवली डेली बेसिस पे कर रहा था और गोल यही था कि SPOKEN German एक्वायर करनी है एज फास्ट एज पॉसिबल। सबसे इफ़ेक्टिव काम जो उसके बाद किया, और वो भी काफ़ी जल्दी ही किया, वो भी पहले महीने के एंड में या दूसरे महीने के मेरे स्टार्ट में मैंने वो काम कर दिया कि मैंने एक German native German tandem partner जो है, लैंग्वेज एक्सचेंज पार्टनर, वो ढूंढ ली। और जो मुझे पार्टनर मिली लैंग्वेज एक्सचेंज के लिए, ये एक तो बहुत ज़रूरी काम था, मेरी आप लोगों को भी यही सजेशन होगी, वो हो सकता भी है या हो सकती भी है, डिपेंडिंग ऑन जो भी आप चाहें या जो भी अवेलेबल हो। वो पार्टनर ढूंढने का ये फ़ायदा हुआ और ये ज़रूरी इसलिए है कि जो भी मैं कुछ ये एक्वायर कर रहा था, जो भी मैं सुन रहा था रेडियो पे, या जो क्लास में जो सीख रहा था, या जो फिल्मों से जो सीख रहा था, पॉडकास्ट से जो सीख रहा था German में, अब उसको अप्लाई भी कहीं करना था, ठीक है, खाली वो सुनने के लिए ही नहीं था। तो बेसिक सेंटेंसेस मेरे पास आ गए हुए थे और पार्टनर भी मेरे पास आ गई हुई थी। तो मैंने दूसरे महीने के अंदर हल्की फुल्की कॉन्वर्सेशन करना शुरू कर दी, लेकिन वो बहुत ही टूटी फूटी थी। उसमें ये कि या ich heiße Ahsan या ich habe heute das gegessen, ähm, ich bin müde, ich habe viele Hausaufgaben, whatever, you know, इस तरह की जस्ट छोटे छोटे बेसिक सेंटेंस, ये डर निकालने के लिए कि हाँ अब मैं एक फ़ॉरेन लैंग्वेज बोलना शुरू हो गया हूँ, अपने आप को ये बताने के लिए। ऑल्दो कि वो nowhere near to speaking थी, उसमें सिर्फ कुछ जुमले थे, लेकिन जब आप नेटिव के साथ बोल रहे होते तो आपको फील होता है कि ओ यार ये मेरी चार पांच जुमले उसको समझ आए हैं, इसका मतलब है ये वाकई यानी कि गेम बन सकती है। ये मैंने एक्टिवली करना शुरू कर दिया। और आप लोगों को भी मैं यही सजेशन दूंगा कि लैंग्वेज जब आप बुक से सीख रहे होंगे, टीचर से सीख रहे होंगे, किताबों से सीख रहे होंगे, रेडियो से सीख रहे होंगे, लेकिन आपको एक नेटिव या इवन नॉन नेटिव भी हो, अच्छा फ्लुएंट German के अंदर या उस टारगेट लैंग्वेज के अंदर एक बंदा, बंदी, व्हाटएवर आपको चाहिए होगा प्रैक्टिस करने के लिए। उसके बगैर बहुत मुश्किल है जब तक आप किसी के साथ प्रैक्टिस नहीं करेंगे। और बेस्ट यही होगा कि अगर आप कोई नेटिव पकड़ लें तो वहाँ से मेरा जो है ना वो थोड़ा सा आप कह लें कि मुझे फ़ील होना शुरू हुआ और उसमें लैंग्वेज बोलने में कॉन्फिडेंस डेवलप हुआ फ़ॉरेन लैंग्वेज बोलने में, क्योंकि लोगों के साथ प्रॉब्लम ये होती है ज़्यादातर कि वो शेम, वो शर्म महसूस करते हैं जब वो फ़ॉरेन लैंग्वेज बोलते हैं। वो कहते हैं यार मैं साउंड अजीब तरह करूँगा, मैं गलती करूँगा, लोग हंसेंगे, लोग कहेंगे वो बच्चे की तरह बोल रहा है, और यार ये क्या है। हाँ, एक ये एक्सेंट का बड़ा लोगों को होता है कि ओ ये German की कॉपी कर रहा है। मैंने क्या किया कि मैंने एक्टिवली जो नेटिव German स्पीकर थी मैंने उसको कॉपी करना शुरू कर दिया, जानबूझ के उसको इमिटेट करना शुरू कर दिया। क्योंकि लैंग्वेज में याद रखना कि आपको वही कहेगा कि आप फ्लुएंट हैं एक सर्टन लैंग्वेज में अगर आप नेटिव स्पीकर की तरह साउंड करोगे या एज़ क्लोज एज़ पॉसिबल आप नेटिव स्पीकर की तरह साउंड करोगे। क्योंकि लोग होते हैं, वो कई लोग मैंने देखे वो ये कहते हैं कि ओ यार ये नेटिव स्पीकर ये तो German की कॉपी करने की कोशिश कर रहा है, उसकी तरह साउंड करने की कोशिश कर रहा है। जो कोई आपको ऐसा कहे उसको एक लपाड़ा दो, उसको एक शटअप कॉल दो और उसको ये बताओ कि लैंग्वेज स्पोकन होती ही वो है जो नेटिव स्पीकर उस लैंग्वेज का उसकी तरह साउंड करे या उसके एटलीस्ट क्लोज हो। उसकी रीज़न मैं आपको बताता हूँ क्यों। वो इसलिए क्योंकि लैंग्वेज जो है ना ये एक सिर्फ एक कम्युनिकेशन का ज़रिया है। एक मैसेज आपने ए पॉइंट से बी पॉइंट तक पहुंचाना है, तो जो लैंग्वेज नेटिव स्पीकर की होती है वो एक्सेप्टेड होती है ऑलरेडी, ठीक है, वो सही या गलत की बात नहीं होती, वो एक एक्सेप्टेड होती है और वो कानों को यूज़ टू होती है। तो अगर आप अपना मैसेज उसी की तरह साउंड करके भेजोगे किसी को तो वो जल्दी फास्ट और इफेक्टिवली कम्युनिकेट और ट्रांसफ़र होगा वो मैसेज। इसका ये मतलब नहीं है कि आप किसी की नकल कर रहे हो, इसका मतलब ये कि आप उस मैसेज को स्मूदर बना रहे हो। इस एंगल से इसको सोचो। और जो लोग आपको ये कहें कि लैंग्वेज हमेशा कॉन्शियसली कोशिश ही यही करो एक्वायर करके कि जो सी भी टारगेट लैंग्वेज है, स्पेनिश सीख रहे हो, इंग्लिश सीख रहे हो, फ्रेंच सीख रहे हो, German सीख रहे हो, नेटिव की तरह साउंड करने की कोशिश करो। क्लोज कोई बात नहीं, नॉन नेटिव स्पीकर क्लोज उसकी तरह का नहीं पहुंचता, लेकिन अगर आप 80-90% भी एक्वायर कर जाओ तो वो फ्लुएंट होगी। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि अब एक जुमला मैं German में बोल रहा हूँ कि ich hätte gerne einen Kaffee, ठीक है। अब मैंने ये तेज़ी में बोला ich hätte gerne einen Kaffee, यानी कि I'd like to have a coffee. अब इसको कोई बोलेगा इस जुमले को, एग्जैक्टली इस जुमले को, लेकिन उसकी प्रोनाउंसिएशन जो है वो नेटिव जैसी नहीं होगी, वो बोलेगा ich hätte gerne einen Kaffee, ठीक है। अब आपको लगेगा ये दोनों जुमले सुन के कि यार जिसने ये दूसरे वाला जुमला बोला है इस गलत प्रोनाउंसिएशन के साथ, इसको लैंग्वेज नहीं आती। हालांकि इसमें कोई फ्लॉ नहीं था, लैंग्वेज दोनों के जुमले ठीक थे, लेकिन जो sound like a native speaker करेगा या जो फ्लुएंसी में वो बोल जाएगा, he or she will be considered as a better speaker. ये लैंग्वेज में हमेशा होता है और ये इंटरव्यू में चीज़ आपको काम आएगी। ये किसी को इम्प्रेस करने के लिए मैं बता रहा, जब आप इंटरव्यू देंगे तो आप जितना फ्लुएंट और जितना लाइक देम यानी कि like the native speaker sound करेंगे, उतना ही वो आपसे कनेक्ट कर पाएंगे। उनको लगेगा कि यार हमारा मैसेज ये पिक कर रहा है, हमें इसका मैसेज जल्दी से पिक हो रहा है, अदरवाइज हमें समझ ही नहीं आ रही, वो बार बार पूछेंगे क्या क्या Wie bitte wie bitte क्या कह रहे हो तुम, क्या कह रहे हो। इसलिए प्रोनाउंसिएशन एक्वायरिंग करना स्पोकन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
अगर आप लोगों के कोई फियर्स हैं कि यार लोग हंसेंगे या ये कहेंगे या वो कहेंगे, मैं आपको सही बताऊं कि ऐसा तो मुझे किसी ने कहा, क्योंकि I don't give a shit कि अगर कोई इसमें क्या कहता है, यार मुझे पता था कि मैंने क्या करना है, मैंने लैंग्वेज सीखनी है, वही सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो मैं तो उस पर लगा हुआ था। जब आप सीख लेते हैं ना, जो कि मेरे साथ भी हुआ, बहुत सारे लोग मुझे रिक्वेस्ट करते थे कि यार हमारे साथ Bürgeramt आ जाओ, ये जो गवर्नमेंट ऑफिस हैं हमने वहाँ काम करना है तो हमें एक ट्रांसलेटर चाहिए, हमारे साथ चले जाओ, जो कि फ़ॉरेन स्टूडेंट्स हैं और मुझे भी, मैं भी एक फ़ॉरेन स्टूडेंट था, मुझे लेके जा रहे होते थे हेल्प के लिए, या कभी इवन शॉपिंग ग्रोसरीज़ के लिए जा रहे होते थे तो मुझे लेके जा रहे होते थे। ग्रोसरीज़ नहीं, किसी दुकानों में शॉपिंग करनी है, सेकंड हैंड शॉप वगैरह, तो वहाँ पे थोड़ी बहुत आपने बातचीत करनी होती है, तो मुझे लेके जाते थे कि यार हमारे साथ चले जाना, ट्रांसलेट कर दो। तो अगर आप एक दफ़ा कर लेंगे ना, शायद आपको शुरू में लोग तंग भी करें या मॉक भी करें, तो उनकी परवाह नहीं करना। अगर आपका ये एम है, वाकई आप सीरियस हो, इंटरेस्टेड हो कि आपने फ्लुएंसी एक्वायर करनी है German लैंग्वेज के अंदर, तो आप उस पर डटे रहना और आप अपनी प्रोनाउंसिएशन के ऊपर काम करना, नेटिव्स को इमिटेट करो, जो सुनो। और सुनने का मकसद ही यही है कि अगर मैं आम, सुन रहा हूँ, मैं वो वो मुझे कह रहा है कि यार राडियो ज़ाक्सन, ठीक है, अब वो जैसे बार बार रिपीट कर रहा है, तो मैं फिर उसको कहूँ कि राडियो राडियो ज़ाक्सन, ठीक है, तो वो नेटिव की तरह साउंड नहीं होगा। अब ये मैंने वहीं से पिक किया। फिर मैं क्या करता था कि जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट होती है स्पेशली, जैसे जो आपकी सबवेज होती हैं, एस-बान होती है, उसके अंदर जो अनाउंसमेंट होती है उनकी बड़ी ज़बरदस्त German होती है, वो वहाँ से नेक्स्ट स्टेशन, वहाँ से आप पिक कर सकते हैं कि यार हाँ ये एक बड़ी ज़बरदस्त साउंड आ रही है, इसको मैं एम बनाता हूँ, इसको बाहर रखता हूँ, इसको कॉपी करता हूँ। तो ये सारी चीज़ें मैंने की और साथ साथ प्रैक्टिस में कंटिन्यूसली करता गया। अपने आप को जो अनकंफर्टेबल सिचुएशंस थी जहाँ पे सारे German बोल रहे होते थे वहाँ पे डिलिबरेटली डालता गया, सिर्फ इसलिए कि सुनूँ सुनूँ, जो कुछ बोल सकता हूँ बोलूँ। और ये कोई ओवरनाइट प्रोसेस नहीं है, इस सारी गेम के अंदर ये एक्वायर करते करते छः सात आठ नौ दस महीने ग्यारह महीने एक साल तक भी लग सकता है, डिपेंडिंग कि आप कितना मोटिवेटेड रहते हैं, कितने लंबे अरसे तक। और मुख्तलिफ फेजेज़ आते हैं, कभी एग्ज़ाम आ जाते हैं तो आप उसको कम कर देते हैं, कभी असाइनमेंट्स आ जाती हैं, कभी स्टूडेंट जॉब आ जाती है, तो वो ऊपर नीचे होती रहती है। अगर आपको पता है कि हाँ मैंने एंड जाके वो सीखनी है, मैंने बोलनी है उसको और अच्छे तरीके से बोलनी है, तो you can make it. ये मैं आपको अभी बेसिक टिप्स अपनी तरफ से दे सकता हूँ जो मैंने पर्सनली एक्सपीरियंस किए हैं ख़ुद while learning German, other than कि मैं किसी किताबों का नाम दूँ या मैं किसी पॉडकास्ट का नाम बता दूँ या किसी चैनल का नाम बता दूँ। इनको अप्लाई करो, कोई डरने की ज़रूरत नहीं है। कोई लोगों से ये अपना फियर निकाल दो कि लोग आपको जज कर रहे हैं, देख रहे हैं कि हाँ यार ये कैसी German बोल रहा है, उनसे कहो तुम इतनी भी बोल के दिखा दो, ठीक है। और अगर आपको कोई कहे कि ओ ये तो German की तरह प्रोनाउंसिएशन बनाने की कोशिश कर रहा है, तो उस और वही आपको कहेगा जिसको या तो आती नहीं है या तो उसकी बहुत ही बुरी प्रोनाउंसिएशन है, वही ये बंदा कहेगा। जिसकी अच्छी प्रोनाउंसिएशन है वो कभी भी आपको ये नहीं कहेगा, वो यही हमेशा कहेगा कि यार you you sound like a native speaker, तुम्हारी German बहुत अच्छी है, प्रोनाउंसिएशन बहुत अच्छी है। तो मेरी तरफ से यही टिप्स है अभी तक।
अगर आपकी German लैंग्वेज लर्निंग के हवाले से कोई और क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं और मैं आगे फ्यूचर में और बहुत सारी German मूवीज़ हैं आ, उनका भी रिव्यू और उनके बारे में भी आपके साथ शेयर करूँगा कि जो मैंने देखी जो मुझे बहुत पसंद आई कि उनको भी आप देख सकते हैं उनसे क्या लेसन्स आप एक्वायर कर सकते हैं लैंग्वेज लर्निंग के हवाले से। तो उसके ऊपर भी अलग वीडियोस में बात करेंगे मगर ओवरऑल इस टॉपिक से रिलेटेड कोई और क्वेश्चंस हैं तो वो ज़रूर कमेंट सेक्शन में शेयर करें। मैं कोशिश करूँगा मैं उनका आंसर कर सकूँ। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगी है तो इसको एक थम्स अप ज़रूर दीजिएगा और एंड में यही कहूँगा कि ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।